गुड मॉर्निंग बच्चों, glow of physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, परिषदीय परीक्षा की तैयारी हेतु glow of physics के द्वारा महत्वपूर्ण तीन अंक के प्रश्नों की जो है वीडियो लाई जा रही है। इसके तहत जो है पहली वीडियो है बच्चों, और उस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है तीन अंक का जो महत्वपूर्ण प्रश्न है बच्चों, तो उसका जो पहला प्रश्न है वो है बच्चों, पीएन संधि डायोड के पीएन संधि डायोड के अग्र अभिनत संयोजन एवं उत्क्रम अभिनत संयोजन से क्या तात्पर्य है, परिपथ द्वारा समझाइए। तो प्यारे बच्चों, आपको पीएन संधि डायोड में अग्र अभिनत अभिनत और उत्क्रम अभिनत के बारे में पूछ सकता है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, लिए चलते हैं आपको दूसरे क्वेश्चन की ओर। तो प्यारे बच्चों, दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? दूसरा क्वेश्चन कह रहा है बच्चों, पीएन संधि डायोड पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में कैसे कार्य करता है, परिपथ का आरेख बनाइए। आपको जो है पीएन संधि डायोड को पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में किस प्रकार कार्य करता है और इसका जो है सर्किट डायग्राम भी बनाना है। और प्यारे बच्चों, आपको अर्ध तरंग दृष्टकारी भी पूछता है, पूर्ण तरंग दृष्टकारी और अर्ध तरंग दृष्टकारी। इसमें इस क्वेश्चन नंबर दो में दो दो क्वेश्चन बन जाते हैं बच्चों, एक तो पूर्ण तरंग दृष्टकारी और एक अर्ध तरंग दृष्टकारी। और बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको पूछे जाने की पूरी संभावना है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। तो प्यारे बच्चों, अल्फा कण की बंधन ऊर्जा प्रति न्यूक्लियॉन ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों, इसमें जो दो मार्क्स के क्वेश्चन भी मैंने आपको बताए हैं, तो लगभग दो मार्क्स और तीन मार्क्स के क्वेश्चन मिलते जुलते क्वेश्चन होते हैं बच्चों। तो अल्फा कण की बंधन ऊर्जा भी पूछ सकता है, ड्यूट्रॉन की भी पूछ सकता है बच्चों, और कार्बन की भी पूछ सकता है, ठीक है बच्चों, और ऑक्सीजन की भी पूछ सकता है। तो इसमें मैंने इंपॉर्टेंट में क्या रखा बच्चों, अल्फा कण की बंधन ऊर्जा इसमें मैंने रखी है बच्चों, ठीक है बच्चों। तो लिए चलते हैं बच्चों आपको क्वेश्चन नंबर चार की ओर। तो क्या कह रहा है बच्चों, युग्म उत्पादन तथा युग्म विनाश किसे कहते हैं? तो प्यारे बच्चों, आपको युग्म उत्पादन और युग्म विनाश के बारे में लिखना है बच्चों। अगला जो क्वेश्चन है वो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है बच्चों, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या कीजिए और इसकी विभिन्न श्रेणियों के लिए तरंगदैर्ध्य का सूत्र लिखिए, ये आपके लिए आ सकता है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर छह की ओर। आपके स्क्रीन पर है, क्या कह रहा है बच्चों? प्रकाश उत्सर्जन संबंधी आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण ज्ञात कीजिए। इसके आधार पर प्रकाश वैद्युत प्रभाव के नियमों की व्याख्या कीजिए। और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। ये आपको प्रकाश उत्सर्जन संबंधी आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण दो मार्क्स में भी पूछा जा सकता है और तीन मार्क्स में पूछा जा सकता है। लेकिन यदि इसके आधार पर प्रकाश वैद्युत प्रभाव के नियमों की व्याख्या पूछा जाएगा तो यह आपको तीन नंबर में पूछा जाएगा बच्चों। अगला क्वेश्चन है बच्चों, डेविसन जर्मर के प्रयोग का सचित्र वर्णन कीजिए। आपने डेविसन और जर्मर का प्रयोग बताना है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, लिए चलते हैं आपको क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। और क्वेश्चन नंबर आठ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है बच्चों, आपको ये निश्चित तौर पे पूछा जाता है। इलेक्ट्रॉन के लिए डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य ज्ञात कीजिए, जो कि आपने सिद्ध करना है lambda equal to 12.27 by under root V angstrom. ठीक है बच्चों, यहाँ पर ये एंगस्ट्रॉन्ग में है, अगर मीटर में बदलना है बच्चों आपको तो एक एंगस्ट्रॉन्ग जो है ten raise to power minus ten metre के बराबर होता है। और भी जो है बच्चों क्या है बच्चों, वोल्टेज है। ठीक है बच्चों, और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है बच्चों, नौवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे इस प्रकार से है बच्चों। तो नौवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, व्यतिकरण, व्यतिकरण की शर्तें क्या हैं? यंग के प्रयोग द्वारा फ्रिंज, फ्रिंज की चौड़ाई का सूत्र ज्ञात कीजिए बच्चों। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर जो फ्रिंज की चौड़ाई W बराबर आती है बच्चों D lambda upon two D. यदि आपने स्लिटों की बीच की दूरी को टू डी माना है तो आप टू डी लिखेंगे। यदि आप स्लिटों के बीच की दूरी को डी मानेंगे तो आपको डी लिखना पड़ेगा बच्चों। ये लैम्डा जो है, जो एक वर्णी प्रकाश जो आप उसमें डालते हैं उसका तरंगदैर्ध्य है, और डी जो है आपका जो है क्या है बच्चों, स्लिटों से पर्दे की दूरी है बच्चों। तो ये आपको तीन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा बच्चों। अगला क्वेश्चन बच्चों जो आपके स्क्रीन पर है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रिज्म के, प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तन का सूत्र ज्ञात कीजिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये आपको पांच मार्क्स में भी पूछे जाने की संभावना है। तो प्यारे बच्चों, n बराबर होता है बच्चों sine A plus delta M by two upon sine A by two. इस फॉर्मूले को आपको इसमें डेरिवेट करना है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो है आपकी परीक्षा बहुत नज़दीक है और इससे पहले मैंने आपको एक बहुविकल्पी प्रश्न, एक मार्क्स के प्रश्न, दो मार्क्स के और तीन मार्क्स के बता, बताने की पूरी कोशिश की है। और आप जो है प्यारे बच्चों परीक्षा में जो है इन प्रश्नों का संदर्भ जरूर ग्रहण करेंगे। ये हमारे अनुभव के आधार पर हैं। ये इन क्वेश्चनों की पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावना जो है बोर्ड में रहती है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, आप इन क्वेश्चनों को जरूर देखेंगे। आपके लिए जो है बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं हमने जो है इससे पहले वीडियोस बना दी हैं बच्चों। और एक वीडियोस जो है बच्चों आपको 39 क्वेश्चन जो है 47 क्वेश्चन जो है मैंने न्यूमेरिकल की बनाई है बच्चों, वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। और अबाउट सेक्शन में जब आप हमारे glow of physics को खोलेंगे बच्चों तो अबाउट में आप सेक्शन में जब जाएंगे तो बच्चों वहाँ डिस्क्रिप्शन में जो है सारे लिंक आपको उपलब्ध हो जाएंगे और वहाँ से जो है बच्चों आप ज़रूर जो है इसका लाभ लेंगे। glow of physics का हमेशा ये प्रयास रहा है कि सभी ये बच्चों को जो है इसका फायदा हो सके। बच्चों, प्यारे बच्चों, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि glow of physics के द्वारा जो है आपको समय समय पर उपयोगी वीडियो मिल सके। और प्यारे बच्चों, आने वाला जो सात तारीख है, सात अप्रैल है, सात अप्रैल को आपकी जो है उत्तराखंड बोर्ड भौतिक विज्ञान की परिषदीय परीक्षा होनी है। उसके लिए जो है आपको ढेर सारी बधाइयाँ हैं। आप जो है उसमें अच्छा अपना करेंगे और अधिक से अधिक मार्क्स लाएंगे। इसके लिए जो है आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं कि आप जो है अच्छी अच्छे मार्क्स लाएंगे। और लिए चलते हैं बच्चों आपको इसके बाद दूसरी वीडियो। अब मैं आपको छोटे छोटे क्वेश्चनों की दूसरी वीडियो बता रहा हूं बच्चों, तो आपको आपको मिलेगी दूसरी वीडियो।